हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
पहला सवाल है, केरल का कौन सा जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं वायनाड, कोल्लम, एर्नाकुलम, कोट्टायम और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कोल्लम। केरल का कोल्लम जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला यानी कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बन गया है। इसकी घोषणा केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन ने कोल्लम में एक समारोह में की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि पूर्ण संवैधानिक साक्षरता प्राप्त करने के लिए संवैधानिक मूल्यों को हमारे जीवन और शासन के साथ जोड़ा जाना चाहिए। ये अभियान सात महीने तक कोल्लम जिला पंचायत, जिला योजना समिति और केरल स्थानीय प्रशासन संस्थान द्वारा चलाया गया था। इसका उद्देश्य जिले के सात लाख परिवारों के तेईस लाख नागरिकों को संविधान साक्षरता प्रदान करना था। अगला सवाल है, मिस यूनिवर्स 2022 का विजेता किसे चुना गया है? ऑप्शंस हैं Amanda Dudamel, Divita Rai, Andreina Martinez, R Bonnie Gabriel. और इसका सही जवाब है option D R Bonnie Gabriel. US की हैं ये आर बोनी गैब्रियल। इनको इकहत्तरवां मिस यूनिवर्स पेजेंट का विजेता चुना गया है। मिस यूनिवर्स 2022 ये बन चुकी हैं। पिछली विजेता भारत की हरनाज संधू थी और उन्होंने उनको ताज पहनाया। ये कहा जाता है कि जो नई मिस यूनिवर्स बनती है उनको पिछली मिस यूनिवर्स ताज पहनाती है। इकहत्तरवां मिस यूनिवर्स पेजेंट कार्यक्रम न्यू ऑरलियंस यूएस में आयोजित किया गया था। इस सौंदर्य प्रतियोगिता में वेनेजुएला की Amanda Dudamel first runner up रही और डोमिनिकन रिपब्लिक की Andreina Martinez second runner up रही है। अगर भारत की बात करें तो भारत की दिविता राय को टॉप फाइव में भी जगह नहीं मिल पाई। अगला सवाल है, गूगल ने हाल ही में भारत के किस ओलंपियन को एक विशेष डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी है? ऑप्शंस हैं महाराज कृष्ण कौशिक, खशाबा दादा साहेब जाधव, मेजर ध्यानचंद, मिल्खा सिंह। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी खशाबा दादा साहेब जाधव। गूगल ने खशाबा दादा साहेब जाधव को सत्तानवे जन्मदिवस के एक मौके पर विशेष डूडल बनाकर श्रद्धांजलि दी। जाधव हेलसिंकी में उन्नीस के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में ओलंपिक पदक जीतने वाले स्वतंत्र भारत के पहले एथलीट थे। दादा साहेब जाधव को पॉकेट डायनामो के नाम से भी जाना जाता था और उन्नीस सौ बयानवे से उन्नीस सौ तिरानवे में महाराष्ट्र सरकार ने उन्हें मरणोपरांत छत्रपति पुरस्कार प्रदान किया था। खशाबा दादा साहेब जाधव का जन्म 15 जनवरी 1926 को हुआ था। अट्ठावन वर्ष की आयु में 14 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी में उनका निधन हो चुका था। भारत के किस राज्य में डॉट फेस्ट फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है? ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, असम, मध्य प्रदेश। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए ओडिशा। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक भुवनेश्वर में एक पखवाड़े तक चलने वाले डॉट फेस्ट फेस्टिवल का उद्घाटन कर चुके हैं। अनेक सांस्कृतिक उत्सव के साथ इसका आयोजन 15 जनवरी से 29 जनवरी तक किया जा रहा है। इस फेस्टिवल का पहली बार आयोजन वर्ष 2018 में किया गया था। इसके पहले दिन के आयोजन में FIH hockey men's world cup 2023 में भाग लेने वाले 16 देशों के वैश्विक व्यंजनों का प्रदर्शन भी किया गया था। भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 12 जनवरी, 15 जनवरी, 18 जनवरी, 13 जनवरी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 15 जनवरी। 15 जनवरी 2023 को पूरे देश में पिछहत्तरवां सैन्य दिवस मनाया गया और हर साल ये 15 जनवरी को मनाया जाता है। सेना प्रमुख ने बेंगलुरु में पिछहत्तरवें सेना दिवस समारोह में कहा कि सेना भारत की सीमाओं के आसपास किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार है। ये दिवस देश में उन सैनिकों को सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है जो निस्वार्थ सेवा करते हैं और देश के लिए बलिदान भी देते हैं। पंद्रह जनवरी 2023 को भारत ने बेंगलुरु में अपना पिछहत्तरवां भारतीय सेना दिवस मनाया है। किस फिल्म ने क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड 2023 में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का अवार्ड जीता है? इसके ऑप्शंस हैं the Whale, Argentina 1985, RRR, decision of live. इसका सही जवाब है ऑप्शन सी आरआरआर। आपको बता दें कि जो फिल्म है आरआरआर, इसने 28वें क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड में बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज के अवार्ड से इसको सम्मानित किया गया है इस फिल्म को, और साथ ही फिल्म के चर्चित सॉन्ग नाटू नाटू को भी बेस्ट सॉन्ग का अवार्ड मिला है। ये सॉन्ग एम एम किरवानी द्वारा कंपोज किया गया है। अभी हाल ही में नाटू नाटू सॉन्ग को गोल्डन ग्लोब अवार्ड में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला था। पिछले वीडियो के सवाल की बात करते हैं। पिछले वीडियो में आपसे सवाल पूछा गया था ईयर ऑफ एंटरप्राइजेस प्रोजेक्ट किस राज्य की एक प्रमुख योजना है? ऑप्शंस थे गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, केरल। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी केरल। केरल के ईयर ऑफ एंटरप्राइजेस प्रोजेक्ट को दूसरे मुख्य सचिवों के राष्ट्रीय सम्मेलन में सर्वोत्तम अभ्यास मॉडल के रूप में मान्यता दी गई है।
इसे throughput on micro small and medium enterprises S M S M E श्रेणी के लिए चुना गया था। केरल सरकार ने चालू वित्त वर्ष में एक वर्ष में एक लाख फर्म बनाने के लक्ष्य के साथ ये पहल शुरू की थी, जिसे आठ महीने में पूरा कर लिया गया था। अब इस वीडियो के आखिर में आपसे एक सवाल पूछा जा रहा है जिसे क्वेश्चन ऑफ द डे कहते हैं, और इसका जवाब अगर आपको हमें पता होगा आप हमें लिख के कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अगली वीडियो में आपको हम इसका जवाब बताएंगे। सवाल है, किस संस्था ने वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023 जारी की है? इसके ऑप्शन है विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, एशियाई विकास बैंक, विश्व आर्थिक मंच। अगर आपको इसका सही जवाब पता है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, साथ ही साथ शेयर कीजिए।